हेलो दोस्तों स्वागत है आपका साइंस और टेक्नोलोजी की इस दुनिया में इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि हमारी डेली लाइफ में इस्तिमाल होने वाले फूड प्रॉड़क्ट्स और कुछ बेहत जरूरी चीजों को आखिर फैक्ट्री में किस तरह से तयार किया जाता है तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शिरू करते हैं टोमेटो कैचप मेकिंग टोमेटो कैचप आज कल हर फास्ट फूड में इस्तिमाल की जाने वाली चीज है इसके बिना फास्ट फूड इंडस्ट कुई अधूरी है तो आईए जानते हैं आखिर इसको फैक्टरी में बनाया कैसे जाता है टोमेटो कैचप बनाने के लिए सबसे पहले टोमेटो के खेतों में बड़े स्केल पर टोमेटो हर्वेस्ट किया जाता है इसके लिए बड़ी बड़ी आटोमेटिक हार्वेस्टिंग मशीनों का इस्तिमाल किया जाता है ये आटोमेटिक मशीने टमाटर के पौधों को डारेक्ट ही जमीन से काट कर उन्हें कनवेर के थू अंदर कंटेनर में लेती जाती है और यहां अंदर लगी फिल्टर मशीने टमाटर को उनके पौधों से सेपरेट करते हुए उसमें से टमाटर को अलग कर देती है और इस टमाटर को ये अलग कंटेनर में इकठा करते जाती है जब ये मशीन टमाटर के पूरे पौधे को काटती है तो इसमें कच्चे और पक्के सभी तरह के टमाटर आ जाते हैं इसलिए फिर एक automatic scanner के जरिये इसमें से सफेद वाले टमाटर याने की कच्चे टमाटर को इन में से filter कर लिया जाता है फिर इन टमाटर को एक अलग container में load किया जाता है फिर इन सभी पके हुए टमाटर को tomato ketchup बनाने के factory तक लाया जाता है यहाँ इन सभी टमाटर को एक बड़े पानी के container में डाला जाता है यहाँ इन टमाटर को wash करते हुए इन्हें conveyor के through आगे भीच दिया जाता है अच्छे से टमाटर को clean करने के बाद इन सभी टमाटर को उबलते हुए पानी में डाला जाता है यहाँ उबलते हुए पानी में इन टमाटर को काफी देर तक उबाला जाता है जब इन टमाटर की उपरी स्किन गलने लगती है तो फिर इन टमाटर को एक कनवेर की मदद से इस गर्म पानी में से निकाल लिया जाता है और इन उबले हुए टमाटर को कनवेर के थूँ आगे भीजा जाता है जहां पर इन टमाटर की manually छटाई होती है ताकि इन में कोई बिना छिला हुआ टमाटर ना रह जाए इसके बाद में इन सभी टमाटर को फिर से एक बार conveyor पर डाल कर आगे एक mixing machine तक पहुझा दिया जाता है यहां ये machine इन टमाटर को crush करके इनका sauce बनाती है और यही पर इन में कुछ ज़रूरी ingredient और preservative मिला दिये जाते हैं जो कि इसके taste के साथ इसके उम्र को भी बढ़ा देते हैं नेक्स्ट इज शुगर मेकिंग प्रॉसस शुगर मेकिंग प्रॉसस शुगर बनाने के लिए सबसे पहले खेतों में से गन्ने को काटा जाता है और फिर इन्हें ट्रॉकों में लोड करके शुगर मील तक लाया जाता है फिर इन गन्नों को एक कटिंग मशीन के नीचे रखा जाता है जहां इन गन्नों को छोटे छोटे टुकडों में काट दिया जाता है फिर इन टुकडों को पाने के कंटेनर में डाल कर धोया जाता है अच्छी तरह से धोने के बाद इन गन्ने को एक क्रशिंग मशीन से गुजारा जाता है यहां ये मशीन इन गन्नों को crush करते हुए छोटे छोटे टुकडों में बदल देती है इसके बाद आप देख सकते हैं कि ये गन्ना बिलकुल पतले पतले रेशो में convert हो जाता है फिर इस गन्ने को conveyor के थूँ जूस निकालने वाले मशीन तक ले जाया जाता है यहां इन गन्नों को multiple rollers के बीट से गुजारा जाता है जहां अच्छे से इनका पूरा juice निकाल लिया जाता है अब इस गन्ने के juice को अलग container में इकठा कर लिया जाता है फिर इस गन्ने के juice में sulfur dioxide मिलाया जाता है इसी chemical की वजह से चीनी के दाने crystal की form में आते हैं इसके बाद में इस पे lime powder मिलाया जाता है lime powder मिलाने के बाद इस juice को कुछ गंटों तक यूँ ही छोड़ दिया जाता है यह lime powder गन्ने के juice में मौझूद impurities को container की नीचली सतह पर बैठा देता है फिर उपर बचे इस शुद्ध juice को आगे evaporator में भीजा जाता है जहां इसे काफी high temperature पर गर्म किया जाता है जिससे इसका पानी vaporize हो जाता है और इसमें सिर्फ शुगर का pure सिरप बचता है धीरे धीरे यह सिर्फ गाड़ा होते जाता है और इसमें चीने के crystals बनने लगते हैं फिर इस सिर्फ को steam से गर्म किया जाता है जिससे इसका बचा-कुचा moisture हट जाता है और यह चीने के crystal इसके container के दीवार के उपर चिपक की जाते हैं फिर इन चीने के दानों को पानी के pressure की मदद से वाश किया जाता है जिससे ये वाइट क्रिस्टल की फॉर्म में आ जाते है फिर ये चीनी बन कर पूरी तरह से तयार हो जाती है फिर चीनी के दानों को अलग-अलग छोटी बड़ी छलनी से छान लिया जाता है और इस तरह से इसमें से दो-तीन अलग-अलग साइस के दाने वाली चीनी तयार हो जाती है और इसमें सबसे बारिक वाला पार्ट शुगर पाउडर बन जाता है इसके बाद इस चीनी को बड़े-बड़े कंटेनर्स में पैक करके मार्केट के लिए भीश दिया जाता है जैगरी याने की गुड बनाने की प्रासेस भी लगभग शुगर बनाने की प्रासेस के जैसे ही होती है इसमें भी गन्नों को खेतों से काट कर उन्हें ट्रक में लोड करके फैक्टरीस तक लाया जाता है यहां इन गन्नों को डिरेक्टली ही जूसिंग मशीन में डाल दिया जाता है जहां इन गन्ने का जूस निकाल दिया जाता है इसके बाद इससे निकले जूस को एक छलनी से जानते हुए एक अलग कंटेनर में जमा कर लिया जाता है और जूस निकालने के बाद गन्ने के छिलक को सूखने के बाद जला कर इस्तिमाल किया जाता है जब ये गन्य का रस उबलने लगता है तो इसमें उपर की तरफ impurities जमा होने लगती है इस गंदगी को कुछ workers द्वारा बड़े बड़े चमच में भर कर अलग किया जाता है ये process कई घंटों तक की जाती है जब तक कि इसकी प्यूरी impurities खत्म ना हो जाए ऐसा करते हुए इसमें गन्य का रस गाढ़ा और शुद्ध होते जाता है फिर इसे बचे हुए शुद्ध गन्य के रस में थोड़ा सा बेकिंग सोडा मिलाया जाता है बेकिंग सोडा के साथ इसे पकाने से इसकी consistency गाढ़ी होती जाती है ऐसे कुछ देर पकाने के बाद जब इसकी consistency बिल्कुल सही हो जाती है तो फिर इसे कुछ घंटों तक यूँ ही ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है इसके बाद ये गुड़ बनकर तयार हो जाता है फिर इसे अलग container में ले लिया जाता है अलग container में लेने के बाद इस liquid क को अलग-अलग shape और size के containers में भर दिया जाता है इस तरह से इस सारे गुड़ को इन छोटे-छोटे बरतन में जमा कर दिया जाता है और फिर इन बरतनों में इस गुड़ के ठंडा हो जाने के बाद इन्हें अलग कर लिया जाता है जिसके बाद ये गुड़ मार्केट में भ नसलों के बड़े-बड़े खेतों के आसपास होती है यहां सबसे पहले शहद के कई सारे boxes को रख दिया जाता है इन बॉक्स के अंदर कई सारे मदुमख्य के artificial छत्ते होते हैं फिर इन खाली छत्तों में पालतू मदुमख्यों को छोड़ दिया जाता है ये मदुमख्यां आसपास के फूलों से रस को लेकर इन में इकठा करती जाती है कुछ दिनों बाद मदुमख्यों के इन बॉक्स को खोल कर चेक किया जाता है जब इन में शहद अच्छी मात्रा में भर जाता है तो फिर इन छत्तों को इन बॉक्स से एक-एक करके निकाला जाता है और इस पर के उपर बाले धकन को हटा दिया जाता है ताकि शहद को इन में से निकालना आसान हो जाए आप देख सकते हैं किस तरह से इन के उपर की ओपनिंग को हटाया जा रहा है इसके बाद सभी छटों को एक extracting machine में डाला जाता है ये एक rotating machine होती है जिसके अंदर इन छटों को डाल कर गोल गोल गुमाया जाता है इस तरह से इन छटों को गुमाने से इन में मौजूद शहद इसमें से निकलने लगता है शहद निकालने के बाद जब ये छटे खाली हो जाते हैं तो इन्हें हटा कर उनकी जगे वापस से एक artificial छटा लगा दिया जाता है और फिर इन्हें वापस से मदुमक्खियों के बॉक्स में डाल दिया जाता है इस तरह से मदुमक्खिय पालन से काफी जल्दी और ज्यादा क्वांटिटी में शहद को प्राप्त कर लिया जाता है और फिर इकठा हुए इस से शहद को आटोमेटिक मशीन के जरिए अलग-अलग साइस की काँज के जार में भरकर मार्केट में भीज दिया जाता है तो आप सभी को इन फूट प्रासेसिंग मशीनों की द्वारा इन प्राडक्ट को बनता देखकर कैसा लगा अपने विचार कॉमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक और शेर करना ना भूले ऐसे ही इंट्वेस्टिंग नॉलिज से भरे और वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यम्ट